पूरे वर्ष भर में सिर्फ एक ही दिन आता है इस मोके को आप हासे मत जाने देना इस उपाय को करने के बाद तीन महा में विवा पक्का हो जाता है जी दोस्तों गुरुदेव की कता सुनकर ही आपको उपाय बता रही हूं बहुत ही अच्छा उपाय है हर्तालिका तीच के दिन जिन लड़का लड़की का विवाह नहीं हो उनसे ये उपाय आप जरू करा है उपाय कैसिव आपको दर्शन कराना है जिन घर के अंदर फूलेरा बंदा जाता है या जिन मंदिर में शिवलिंग के उपर फूलेरा बंदा जाता है फूलेरा हर्तालिका तीच के दिन वहाँ पर उन लड़का लड़की से बोलिए कि फूलेरा के दर्शन करके आजाए कितने फुलेरा के दर्शन करने हैं साथ फुलेरा के दर्शन करें नमन करें अपनी मनों कामना बोलें विवा नहीं हो रहा है उसके लिए कामना करें और अपना नाम वक गोत्र बोलें और दर्शन करके आ जाए इस तरह से साथ अलग अलग फुलेरा के दर्शन करना है मंदीर में फुलेरा हो मंदीर चले जाए किसी के गर में हो तो किसी के गर में जाकर के दर्शन कर ले पर साथ फुलेरा के दर्शन करने मात्र से तीन महा में विवा पक्का हो जाता है अगर आप कुछ ले जाना चाहते हो तो किसी भी व्रक्ष की पांच पत्या ले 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 फूल ले पांच या फिद्धतुरा ले ले और शीवलिंग पर अरपन करते जाए फूलेरा के नीचे शीवलिंग होता है वहां अपनी मनो कामना बोले नामवक गोत्र बोले और अरपन कर नामवक गोत्र बोल की विवात